हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? अभी के समय में देखा जाए तो आप लोगों की सबसे ज़्यादा क्वेरी आ रही थी तीन प्रश्नों के बारे में। सबसे पहला प्रश्न आपका ये पूछा जा रहा था कि सेवन्थ फ़ेज़ का एग्ज़ाम कब तक होगा, क्योंकि आपको पता होगा कि अभी तक जो है सिक्स फ़ेज़ का एग्ज़ाम कंप्लीट करा लिया गया है। आठ अप्रैल तक सिक्स फ़ेज़ का एग्ज़ाम चला, आठ अप्रैल को सिक्स फ़ेज़ का एग्ज़ाम चल गया, लेकिन सेवन्थ फ़ेज़ का अभी तक डेट आया नहीं है। तो ये डेट कब तक आएगा? दूसरी बात ये थी कि सी बी टी वन का सी बी टी वन हो जाने के बाद उसका आंसर शीट या response sheet कब तक आना चाहिए, और सी बी टी टू, बहुत सारे लोग तैयारी अभी से कर रहे हैं C B T two mains के लिए, तो उसका डेट कब तक आ सकता है, उसका डेट के बारे में पूछ रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पे और जो दो तीन बात निकल के आ रही है, एक आज की लेटेस्ट रिपोर्ट निकल के आ रही है एन डी टी वी से, जो इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। दूसरा है आयुर्विज्ञान संस्थान, इसका जो एग्जाम होने वाला था उसके साथ क्या हुआ उसके बारे में बात करेंगे। तीसरा है ये एस एस सी ने एक नोटिस दिया है। एसएससी का नोटिस को मैं यहाँ क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि एसएससी का एग्ज़ाम भी टीसीएस करवाती है और रेलवे का एग्ज़ाम भी टीसीएस करवाती है, तो इसमें क्या क्लास होता है और ये किस तरह से काम करेगा इसके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने ये सजेस्ट किया था कि एक twitter_campaign चलाया जाए। twitter_campaign के बारे में बोल रहे थे, तो इसमें इसमें उसी के बारे में बात करेंगे कि क्या twitter_campaign अभी चलाना चाहिए, ये कब चलाने से वैलिड होगा और हमें कब तक इंतजार करना चाहिए, और अगर चलाया जाए तो इसकी रणनीति क्या होगी। इससे पहले आपसे ये रिक्वेस्ट होगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही साथ वीडियो को शेयर जरूर कर दें। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले देखते हैं, ये केंद्रीय आयुर्विज्ञान संस्थान परिषद का एग्ज़ाम था। एलडीसी और यूडीसी पोस्ट के लिए ये एग्ज़ाम होने देने वाला था और ये भी जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का एग्ज़ाम था, तो इस पर क्या असर पड़ा है। देखिए, कोरोना के कारण, कोविड नाइन्टीन के कारण इस एग्ज़ाम को अभी जो था ये एलडीसी का एग्ज़ाम ग्यारह अप्रैल से होने वाला था, इसको अभी पोस्टपोन कर दिया गया है। तो हम ये नहीं कह सकते हैं कि सिर्फ रेलवे एग्ज़ाम को ही पोस्टपोन किया जा रहा है और दूसरे एग्ज़ाम को भी यहाँ पे पोस्टपोन किया जा रहा है। ये जो एग्ज़ाम था ये ग्यारह अप्रैल से होने वाला था एलडीसी और यूडीसी का, तो इसे पोस्टपोन कर दिया गया है। देखते हैं एक और एग्ज़ाम के बारे में। और ये अभी एक घंटे पहले की न्यूज़ है, एनडीटीवी में ये न्यूज़ आया था। देखिए, कोरोना से एक लाख बहत्तर हज़ार के आसपास लोगों की डेथ हो चुकी है और इतने सारे लोग कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। तो आज ये जो नया न्यूज़ निकल के आया है कि सीबीएसई के क्लास ट्वेल्व बोर्ड के एग्ज़ाम पोस्टपोन किया गया है, क्लास ट्वेल्व का एग्ज़ाम पोस्टपोन किया गया है, साथ ही साथ क्लास टेन का जो एग्ज़ाम होने वाला था उसे कैंसिल ही कर दिया गया है। तो इसका हमारे एग्ज़ाम पे क्या असर पड़ सकता है, ये भी ध्यान देने वाली बात है। साथ ही साथ ये क्लास, इसका जो एग्ज़ाम होने वाला था मई फोर टू मतलब इस एग्ज़ाम को पोस्टपोन करके मई फोर टू जून फोर्टीन तक कर दिया गया है क्लास ट्वेल्व के एग्ज़ाम को, और टेन को पोस्टपोन कर दिया गया है। अब देखते हैं एक और न्यूज़ की तरफ। ये है कैलेंडर, ये है कैलेंडर एसएससी का। एसएससी का कैलेंडर है ये, जो कि एसएससी हर साल निकालती है। रेलवे तो कोई कैलेंडर नहीं निकालती, लेकिन एसएससी का कैलेंडर निकलता है। यहाँ पे आप अगर ठीक से देखेंगे तो मैं अगर थोड़ा सा जूम कर दूँ तो आप देख पाइएगा यहाँ पे कि C H S L, C H S L का एग्ज़ाम टीयर वन का होने वाला था बारह अप्रैल से twelve four to twenty seven, बारह अप्रैल से सी एच एस एल का एग्ज़ाम होने वाला था, जो कि ऑन टाइम हो रहा है। अभी आप देख रहे होंगे सी एच एस एल का एग्ज़ाम ऑन टाइम हो रहा है, जिसे टी सी एस कंडक्ट करवा रही है। अभी अभी महाराष्ट्र में कोरोना के बहुत सारे केस पॉजिटिव आ गए हैं, तो महाराष्ट्र सरकार ने न्यू गाइडलाइन जारी किया है कि आप और आपके साथ एक गार्जियन जा सकते हैं, अगर आपके पास एडमिट कार्ड है तो आप ट्रैवल कर सकते हैं और एग्ज़ाम देने जा सकते हैं। आपको याद होगा लास्ट ईयर जो था सी जी एल का मेंस का एग्ज़ाम जो हुआ था लास्ट ईयर कोरोना में ही चला था, ट्रेन उतने सारी चल नहीं रही थी, फिर भी सीजीएल का मेंस का एग्जाम हुआ। अभी सीएचएसएल का भी एग्जाम हुआ, साथ ही साथ सीजीएल मेंस के एग्जाम के बाद आपका एनटीपीसी का भी एग्जाम चला। हालांकि तब तक कोरोना थोड़ा बहुत कंट्रोल हो चुका था, लेकिन मेंस में ये सीजीएल का भी एग्जाम चला है। तो हम यहाँ देखते हैं कि सीजीएल का एग्जाम भी मेंस में चलता है। दूसरा बात यहाँ पे ये पूछने में आता है कि आपका जो ये एग्ज़ाम है सीएचएसएल का एग्ज़ाम, उसके कारण हमारे जो 7th phase का एग्ज़ाम है, यानी कि एनटीपीसी के 7th phase का एग्ज़ाम, वो सीएचएसएल के कारण उस पर असर पड़ा है और वो डिले हो जाएगा। और जब तक ये एग्ज़ाम नहीं होगा, यानी कि सात अप्रैल तक, जब सत्ताईस अप्रैल तक जब तक ये एग्ज़ाम चलेगा तब तक हम लोग का 7th phase का एग्ज़ाम नहीं होगा। तो ये कहना गलत होगा। क्यों गलत होगा बता रहा हूँ। ये कहना इसलिए गलत होगा क्योंकि आईबीपीएस का भी एग्ज़ाम हमने देखा है, आईबीपीएस का एग्ज़ाम साथ ही साथ एससी एसएससी का एग्ज़ाम एक साथ कंसाइड करता है, और आपको पता होगा आईबीपीएस का भी एग्ज़ाम टीसीएस कंडक्ट करवाती है और एसएससी का भी, लेकिन दोनों एग्ज़ाम एक साथ दिया जाता है क्योंकि उन दोनों को वो अलग तरह से ट्रीट करते हैं। ये एक बैंकिंग का एग्ज़ाम है, एसएससी का एग्ज़ाम है, उसी तरह से रेलवे का एग्ज़ाम को भी अलग माना जाता है। हालांकि इसे पोस्टपोन किया जाता है, लेकिन तब जब सेंटर्स की कमी हो तब एग्ज़ाम को थोड़ा बहुत आगे पीछे भी किया जाता है, लेकिन उसको करने की भी संभावना नहीं है। क्योंकि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखिए यहाँ एक और चीज़ देखने लायक है। देखिए कॉम्बाइंड ग्रेजुएट लेवल यानी सीजीएल का 2020 का जो पेपर है टीयर 1 का, वो होने वाला है 29 मई से। आप देखिए 29 मई से ये एग्ज़ाम शुरू होने वाला है जो कि 7 तारीख तक चलेगा। तो फिर से सी सी जी एल का यहाँ पे आपका टीयर 1 चलने वाला है, तो क्या इसके लिए फिर से आपका एन टी पी सी का एग्ज़ाम को क्या रोका जाएगा या पोस्टपोन किया जाएगा? तो नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उसके बाद अगर आप देखिएगा तो फिर से जुलाई में यहाँ पे देखिए सी जी एल के कैलेंडर के अनुसार जुलाई में 7 तारीख को आपका ये सात बारह सात यानी कि बारह जुलाई को आपका पेपर 2 होने वाला है। मल्टीटास्किंग एग्जाम भी होने वाला है पूरे के पूरे जुलाई में, 1 तारीख से 20 तारीख तक चलेगा। उसके बाद कांस्टेबल का एग्जाम जो है, जीडी का एक्स्ट्रा एग्जाम जिसे बोला जाता है, एसएससी जीडी राइफलमैन का एग्जाम भी चलेगा आपका अगस्त में, पूरा अगस्त ये एग्जाम चलेगा। उसके पहले जुलाई में ये एग्जाम चलेगा, मतलब पूरे जुलाई से अगस्त तक का शेड्यूल बिजी है। इधर आप देखिएगा तो अप्रैल से लेकर के पूरे 27 अप्रैल तक का शेड्यूल बिजी है, किसका, एसएससी का, और साथ ही साथ ये 29 से 7 तारीख तक कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल सीजीएल का एग्जाम चलेगा। तो इसी के रिगार्डिंग twitter_campaign की बात की जा रही थी कि सीएचएसएल का एग्जाम डेट अपने कैलेंडर के अनुसार हो रहा है, तो एनटीपीसी का एग्जाम क्यों नहीं करवाया जा रहा है। लेकिन देखिए एनटीपीसी का भी एग्जाम होगा, हम ऐसा नहीं कर सकते हैं कि एनटीपीसी का एग्जाम नहीं देगा। हमें इस बात की उम्मीद रखनी चाहिए कि एनटीपीसी का एग्ज़ाम होगा और इसी मंथ करवाना चाहिए। आज आपका 15 तारीख तक हो चुका है और 14 तारीख, सॉरी आज ये 14 तारीख है और आपका एग्ज़ाम अभी भी अप्रैल मंथ बाकी है। और पहले नोटिस में ऐसा कहा गया था कि अप्रैल में ये एग्ज़ाम पूरे करवाए जाएंगे। अभी देखिए 4 से 5 लाख लोगों का एग्ज़ाम बचा है, जिसे कम से कम 4 से 5 दिन में ये लोग कंडक्ट करवा लेंगे। तो 4 से 5 दिन की बात है, तो अभी हमें इंतज़ार करना चाहिए। फिर भी आपके सजेशन का इंतज़ार होगा। अगर आप चाहते हैं कि twitter_campaign में कुछ किया जाए तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा, हमें ज़रूर इस बारे में बताइएगा। अब पूछा जाए कि आपका जो नेक्स्ट क्वेरी था वो ये था कि cbt 2 का एग्ज़ाम कब से होगा, cbt 2 का एग्ज़ाम कब से होगा। तो देखिए पहले है 7th phase का एग्ज़ाम, तो 7th phase का अगर मान लें कि अप्रैल में कंडक्ट करवा दिया जाता है किसी भी तरह, तो 7th phase के एग्ज़ाम के बाद आपका ग्रुप डी का एग्ज़ाम होगा।
Seventh phase का एग्जाम कंप्लीट करने के बाद 15 से 20 दिन, याद रखिएगा 15 से 20 दिन के अंदर आपका जो है response sheet आ जाने के पूरे पूरे चांसेस है। 15 से 20 दिन के अंदर आपका response sheet आ जाएगा। फर्स्ट फेज़ का response sheet आने के बाद करीब मान लीजिए आपको एक सप्ताह उसे देखने दिया जाएगा, फिर सुधार के लिए इसमें मतलब टोटल प्रोसेस अगर देख दिया तो 20 से 25 दिन आपको लगेगा, जिसमें आप क्लेम करेंगे कि कौन सा क्वेश्चन गलत है, कौन सा क्वेश्चन सही है। तो 20 से 25 दिन उधर जाएगा, तो अप्रैल मई पूरा कंप्लीट हो जाएगा। उसी बीच ग्रुप डी का एग्जाम शुरू करने के पूरे चांसेस है। ग्रुप डी का एग्जाम अगर चालू हुआ तो कम से कम 3 मंथ तक चलेगा। तो अभी आपका अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, अगस्त तक आपका सी बी टी टू शुरू होना चाहिए। अगस्त तक आपका, अगर मान लीजिए इसमें कोरोना के कारण थोड़ा सा भी अगर डिले होता है, देखिए कोरोना के कारण डिले होने के चांसेस कम है, लेकिन अगर कहीं इलेक्शन है या फिर ट्रेनें कम चलती है, ट्रेनों को अगर रोक दिया जाए जाए और अगर स्थिति बदतर है, क्योंकि आपने देखा कि सी बी एस ई के जो टेंथ के एग्जाम थे उसे कैंसिल कर दिया गया और ट्वेल्थ के एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया, तो अगस्त से थोड़ा आगे भी बढ़ सकता है। लेकिन अगस्त के अगस्त अगस्त सितंबर तक हम कह सकते हैं कि सी बी टी टू का एग्ज़ाम हो जाना चाहिए। तो यही था इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर ले, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अपने कमेंट जरूर करें कि twitter_campaign हमें कब से चलाना चाहिए और कैसे चलाना चाहिए। हमें आपका कमेंट का इंतजार रहेगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।